आज कई राजु में पहिये थमे हुए हैं, हजारों लोग परिशान हो रहे हैं, वज़ा है बंद S.C.S.T. एक्ट पर सुप्रीम कोट के फैसले के खिलाफ दलित संगटनों ने दीश भर में बंद का आवान किया है इस बंद के कारण आम लोग परिशान हो रहे हैं S.C.S.T. एक्ट पर सुप्रीम कोट के फैसले के खिलाफ आज दलित संगटनों के बंद से पुरा देश परिशान है बंद के दोरान यूपी, राजस्तान और मध्यप्रदेश में हिंसा की खबर है मध्यप्रदेश के मुरायना में बंद के दोरान हिंसा में एक यूवक की मौत हो गई है जबकि दूसरे यूपी के मेरट में बंद समर्थकों ने गालियां फूंक दी राजसान के बालमेर और अजमेर में भी हिंसा की खबर है बालमेर और अजमेर में वैपारियों और बंद समर्थकों के बीट जड़प हुई है बिहार और ओडिशा समेथ कई राज्यों में बंद समर्थक रेल ट्रैक पर उतर आए है इससे ट्रेन लेट हो रही है, हजारों रेल यात्री प्रभावित हो रहे हैं बंद के कारण जगय जगय जाम लगा हुआ है, इससे लोगों को भारी परिशानी हो रही है हजारों लोग अभी ट्रैक जाम में फसे हुए हैं, ऐसे में सवाल ये है कि आखिर बंद के नाम पर आम आदमी को परिशान क्यों किया जा रहा है सवाल ये कि राजनीती चमकाने के लिए बार-बार बंद का आवान क्यों किया जाता है विहार, उत्तर प्रदेश, मध्यप्रदेश, ओडीशा, पंजाब, राजियों के नाम बदले, लेकिन हर जगा हंगामे की तस्वीरे एक जैसी रही S.E.S.T. आक्ट पर सुप्रीम कोट के फैसले के खलाफ दलित संगटनों के बंद से पूरा देश जैसे थम गया बंद का समर्थन कर रहे संगटनों के कारेकर था कहीं सड़क पर उत्रे तो कहीं रेल ट्राग जाम कर दिया नतीजा ये रहा कि पहिया ठप हो गया और लोग परिशान के बंद का अंदोलन छेड़ा है और आज हम भारत के पूरे चक्का को जाम कर देंगे अगर दलित समाज के लोग जाग गए तो देश का सत्ता पलटते पल नहीं लगेगा बंद के दौरान समर्थकों के गुंडा गर्दी भी दिखी यूपी के आगरा और मेरट में बंद समर्थकों ने हंगामा किया आग्रा में बंद समर्थकों ने तोड़ खोड़ की यहां गाड़ियों पर पत्राफ किया गया जिससे कई गाड़ियों को निक्सान पहुँचा राजस्तान के बाड़ मेर और अजबेर में भी बंद समर्थकों ने तोड़ खोड़ की दोनों करफ से पत्थर चले इस हंगामे में कई लोग दखनी हुगा तलित संगठनों के विरोध को देखते हुए केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खलाफ रिव्यू पेटिशन दायर कर दी लेकिन तब भी बंद समार्थकों का गुस्ता शांत नहीं हुआ आज सुप्रीम कोर्ट में सी एस्टी प्रोटेक्शन एक्ट के बारे में जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था उस पर हमने रिव्यू फाइल कर दिया है भारत सरकार की ओर से रिव्यू फाइल हुआ है और मैं बहुत विनमता से कहना चाहता हूँ कि मानिय सुप्रीम कोर्ट के फैसले के रीजदिंग से हम सहमत नहीं है तो बाकी विष्टार से भारत सरकार के जो बड़े वकील है वो अपनी बात रखेंगे बंद के कारण दरभंगा से दिल्ली तक लोग परिशान हुए रेल रुखी तो हजारों लोगों को मन्जिल तक पहुँचने में दे रहे है ओफिस के लिए निकले लोग लेट हुए व्याफार बंद होने से करोड़ी का नुक्सान हुआ ऐसे में सवाल ये कि आखर बंद के नाम पर आम आदमी को क्यों परिशान किया जाता है आखिर बंद के दौरान सरकारी संपत्ती को क्यों नुकसान पहुचाया जाता है और बड़ा सवाल ये भी कि अपनी राजनिती चमकाने के लिए विरोज के नाम पर बार बार बंद का आवान क्यों किया जाता है विरो रिपोर्ट, जी मीडिया केंद्रे ग्रिह मंतरी राजनात सिंग ने अपील की है कि बंद समर्थक हिंसा ना करें राजनात सिंग ने बंद समर्थकों से शान्ती की अपील की है वहीं आरजेडी नेता तेजस्वी आदव ने कहा है कि केंद्र की सरकार दलीतों की विरोधी है मैं तो सभी राइनिटिक दलों से यही अफील करूँगा कि किसी भी प्रकार का कोई दंगा फसाद न हो इस दिश्टी से सभी सहयोग करें मैं समता हूं कि ऐस सब सारे आरोग पूरी तरह से बेबुनियाद और निराधार है और ऐसी स्टी पैदा नहीं करनी चाहिए ताकि इस देश में किसी प्रकार से जातियत तनाव अत्वासामपरदाई की तनाव पैदा हो ऐसी स्टी आक्ट को ले करके जो केंदर सरकार का जो रवया है यह साब दर्शाता है कि यह लोग दरिद विरोदी है आरेक्शन विरोदी और सन्विधान विरोदी है मन्शा जो है केंदर सरकार की वो साफ है कि स्टी स्टी कानून को खतम कर दिया जाए और यह दुबारा डेवी पेटिशन डालने की भी ज़रूरत नहीं परती है अगर ओडिनेंस ला करके सद्टी लाइन में डाल देते हैं अगर डिबेट की शुरुआत करते हैं इस डिबेट में दो राउंड होंगे इसके अलावा हम आलोक शर्मा को कॉंग्रेस से जोड़नी की कोशिश करेंगे और देवाशीज जररिया जो की BSP समर्थक हैं वो हमारे साथ जोडना चाहते थे लेकिन हमारे ये शो बंद से प्रभावित हुआ और देवाशीज जररिया हम तक नहीं पहुँच सके बंद की वज़ा से चलिए आज के पहले राउंड की शुरुवात करते हैं सभी मैमानों को साथ सेकंड मिलेगा साथ सेकंड में बात यानि के अपना पक्ष रखें उसके बाद बज़र बज़ेगा और आपके आवाज बंद हो जाएगी आई शुरू करते हैं पहले राउंड पहले राउंड का सवाल हमारा ये होगा कि बंद के नाम पर आखिरकार हिंसा क्यों? और बंद के नाम पर आम आदमी को परिशानी क्यों होती है? या क्यों परिशान किया जाता है? चलिए, तो सबसे पहले इस डिबेट की शुरुआत करते हैं जॉन दयाल मैं आपके पास आना चाहूंगा ये बंद बवाल में क्यों तब्दिल हो गया? बंद करना लोगतांत्रिक अधिकार है, विरोध करना लोगतांत्रिक अधिकार है लेकिन जो चीज़ें सामने आ रही है वो लोगतांत्रिक अधिकार नहीं है? पहले तो एक कर्रेक्शन कर दूँ, मैं दलितों के और बागियों के शुक पर चिंदन करता हूँ ये दलितों का ही बंद है, वो भी आम आदमी है, उनको भी तक्लीफ हो रही है उनकी तक्लीफ शायद मोटर कार, मर्सिरीज मेंस में बैठे वे लोगों से शायद कुछ ज़्यादा है, तब ही वो सड़क पर उतरे हैं, आपका ये सवाल वाजिब है कि जो बंद था, वो वाइलेंट क्यों हुआ, उसके अंदर इतना ज़्यादा क्यों दुकाने तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं ये इसमें लोग तो परिशान हो रहे हैं, जाटों ने बंद किया था, पूरा उतर भारत कितना परिशान हो गया था, कितना खुन कराब हो गया था, हाला कि लोग मानने रहे हैं कितने महिलाओ के साथ, दुर्वेवार हो रहा था बाकी जाती लोग करते हैं जिसको कह सकते हैं पॉलिटिशन्स खुद करते हैं बंद आंधर बंद करते हैं वला करते हैं बंद एक राजनीतिक हतियार है उसका इस्तेमाल ठीक है बिजॉन मिश्चा बंद एक राजनीतिक हतियार है लेकिन जो हो रहा है क्या आप इसे भी राजनीतिक हधियार का नाम देना चाहेंगे जो तस्वीर सामने आ रही है बंद के नाप पर हिंसा, आगजनी, दुकानों को फूंक देना, सड़क पर आगजनी करना, ट्राफिक रोग देना, रेल रोग देना, ट्रांस्पोर्टेशन रोग देना ये सारे गलत हैं, जो हो रहा है, हर एक पॉलिटिकल पार्टी इसके जिम्मेदारी लेना चाहें उनको, उनको ये समझना चाहें कि कोई भी इदी मुद्दा हो, उसको एक डिमोकरिटिक रूप से लाना चाहें, आप इदी बंद भी कॉल करोगे, तो लोगों का परिशानी नह हैं उनको पैसे देते हैं, तोड़ फोल करने के लिए, उनको रास्त जाम करने के लिए पैसे मिलते हैं, ये गलत हो रहा है, इसलिए हम लोग बार बार कहते है प्रफनी जो पैसा देता है जिसे चीजे बनती है उसी को नस्ट किया जा रहा है यानि की अपना ये नुकसान किया जा रहा है चलिए अनिला जी मुझे ये बताईए आज कॉंग्रेस सद्ध्धक्ष राहूल गांदी ने कहा कि RSS और BGP के DNA में है दलितों का विरोध का नाम विवेक जी अगर हम जो हमारे हरिजन भाही हैं इनके इतिहास में जाएं तो 3500 साल से भी जादा हो गए हैं इनके उपर एक्रोसिटीज या मैं कहूं अत्यचार होते होए इसमें कोई दोर आयनी है कि जब एक रियाक्शन होता है तो कहने कहीं उस दबाव में रियाक्शन होता है और हर एक्शन के उपर रियाक्शन होता है एक्शन ये हुआ कि सुप्रीम कोट का एक वर्डिक्ट आया रियक्शन होना वाजब था उसका रियक्शन ये था कि रिव्यू पेटिशन दायर हो जाती पर हुआ क्या हुआ ये कि राजनीतिक डल जो है उसमें इन्वाल्वड हो गए अपनी राजनीतिक रूटियां सेखने लग गए और ये जो तमाम चीज आज हो रही है भारत बंग में आपने भी देखा होगा लोगों में इतना कन्फ्यूजन है कि उनको यही नहीं पता कि वो किस मुद्दे पे सड़क पर आकर दुकानों को तोड़ रहे हैं अब का वक्त खत्म हो गया मैडम आप भी राजनीतिक दली है इस बात को भी आप याद रखी कि बीजेपी जो है वो भी एक राजनीतिक बार कर दीना ठीक है अमने तो रिविव पेटिशन डाय करें बाकी राजनीतिक राजनीतिक राजन अब क्या ज़े इस तरह की पत्रकारिता ना करें आप राहुल जी ने कहा कि जो बंद है हम उसका बंद का समर्थन करते हैं बंद जो है वो लोगतांतरिक खत्यार है बंद के अंदर हिंसा को हम सुपोर्ट करते हैं ना कोई और दूसरा दल सुपोर्ट करता है लेकिन दुरभाग गी यह है कि जहां जहां पर BJP की माक्सिम्म जगे स्टेट्स हैं वहां का पूरी तरह से उनका इंटेलिजन्स फेलियर रहा किस तरह की चीज़ें हो रही है यहां तक कि जो डिवाइडन डूल RSS की पॉलिसी रहती है वो अपने एजेंटे पर काम कर रही है भिंड के अंदर मध्यप्रदेश में अभी बजरंग दल और दलित कारकरता लड़ रहे हैं बाड मेर राजिस्थान में करनी सेना और जिस तरह से वहाँ पर दलित समुदाय के लोग लड़ रहे हैं यह BJP के शाषन के तमाम राज्ये हैं हम के वले जानना चाहते हैं आप दलित विरोधी इतने क्यों है आप रिव्यू पेटिशन फाइल करने में आपको तीन महिने क्यों लग गए पहले रिव्यू पेटिशन फाइल क्यों नहीं की पहले जब केस चल रहा था तो पक्ष प्रॉपरली क्यों नहीं रखा आपके सांसदों ने जब आवाज उठाई तमाम डेलिगेशन सराक्ष पती से जाकर मेले ठीक है आपने इतना लेट क्यों किया आपका ये आरूप है बीजेपी पर ठीक है आपका वक्त खत्म होगे आलुक्शा मैं मैं आपके पास दुबारा आऊंगा विकरम सिंग है जो कि डीजेपी रहे हैं उत्तर प्रुदेश के और इस तरह के कानून विवस्था के हालात पर उनकी पैने नज़र रहती है विकरम सिंग जी ये जो तस्वीरें आप देख रहे हैं इसे किस तरह से आप इस पर प्रुदिक्रिया देंगे जो पूरे देश से बंद की जो तस्वीर और हिंसा की तस्वीर आ रही है विवेग जी अत्यंत दुर्भाग्यपूर और अवाड़िबल सिचुएशन थी मैं ये कहना चाहूंगा कि पूरा राष्ट अन्सूचि जाती जन जाती के उत्थान के लिए और उनकी प्रगत के लिए कृत संकल्प है ये कोई हमारा विकल्प नहीं है ये हमारा संकल्प है और समवैधान एक उत्तरदाइत्व है और इस परिप्रेक्ष में जिम्मेदार राजनेतिक दलों ने अपनी राजनेतिक रोटियां सेकने के उदेश से इसको एक स्वर्णिम अवसर मान करके जिसको कहते हैं Fishing in Troubled Waters मैं उमीद करता हूँ कि कानून विवस्था देखने वाले इनको चिन्नित करेंगे इनकी वीडियोग्राफी करेंगे क्योंकि इसमें न सिर्फ सवर्ण बलकी दलित बलकी सभी लोग बीमार अस्पताल नहीं जा सकता है बच्चे स्कूल नहीं जा सकते हैं Essential Supplies अवरुद हो चुकी हैं और जिसको जो जरूरी आवश्चक कारें हैं उससे पूरी तरह से कोई संपादित नहीं कर रहा पा रहा है इसमें सब पूरे कास्ट कम्यूनिटी के अलावा सबको कठनाई हो रही है पुलिस और प्रशासन को चाहिए ऐसे शरारती तत्तों को चिन्नित करके रासुका के अंतरगत ऐसी प्रभावी कारवाई करें क्योंकि इनको इस तरीके से उत्रेडित किया गया है आरक्षन से बाते हैं स्टेट बाइ स्टेट देखे विकरम सिंग जी तो इसमें कहीं न कहीं लॉइन और्डर का फिलोर भी सामने आता है क्योंकि जैसा कि आलोक शर्मा कहा रहे थे कि पहले से इंपुट रहा होगा या फिर अगर पुलिस ने पहले से त्यारी की होती तो सिच्वेशन बहुत अद्धा कंट्रूल किया जा सकता था विकरम सिंग जी सवाल पे मैं आप से जवाब लूँगा लेकिन इस वक्त एक बड़ी खबर आ रही उसका भी रुक कर देता हूँ और इसमें कोई दोर आई नहीं हम उनके हित के लिए जो भी संभा होका करेंगे क्योंकि मामला भी सुप्रेम कोर्ट के आदेश्या अनसार है तो भी कोई कहना बात कहना हुचित नहीं हो और हिंसा दलिकतियों के उपर दिन प्रति दिन पिछले 4-5 सालों के दौरन इतनी बढ़ गई है कि हर 18 मिनिट में पहले एक एक एट्रोसिटी की घटना होती थी बाकी पार्टियों के राजनेता राजनीती तो कर रहे हैं लेकिन किसी के तरब से अभी तक यह अपील सुनने को नहीं मिला की देश में शांती बर्करा रखे हैं और इस तरह के हिंसक प्रदर्शन से किसी को कुछ नहीं मिलने वाला झाल झाल